Hello friends, tasty and delicious food by Jyoti में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, अभी तक आपने हमारी वीडियोस को लाइक और शेयर नहीं किया है तो इन्हें लाइक और शेयर कर लें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें, ऑल ऑप्शन को दबाएँ, जिससे कि हमारे चैनल पर पोस्ट होने वाली सभी नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुँचे और आप हमारी वीडियोस को एंजॉय कर पाएँ। फ्रेंड्स, आज हम हमारी रेसिपीज़ में आंवले की रेसिपी शामिल कर रहे हैं और आंवले का और मिर्ची का एक बहुत ही झटपट बनने वाला अचार आपको हम बता रहे हैं उसकी रेसिपी। अगर आपको पसंद आती है तो आप अपने कमेंट्स भी नीचे कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आइए शुरू करते हैं कि हमने इस रेसिपी को बहुत ही झटपट और बिल्कुल बाज़ार जैसा कैसे बनाया है। इसके लिए फ्रेंड्स, हमने आधी किलो आंवलों को लिया है और इन्हें मैंने अच्छे से धो लिया है, साफ़ कर लिया है और एक कपड़े से पोंछ लेंगे, क्योंकि फ्रेंड्स गीले होंगे तो अचार ख़राब होने का डर रहता है, तो इसे पहले सुखा लेंगे हम कपड़े से अच्छी तरह। ये देखिए, और इनको एक चाकू की मदद से इस तरह से इसकी कलियों को निकालते हुए इसको काट लेंगे। इसी तरीके से हम सारे आंवलों को काट लेंगे। फ्रेंड्स, आप इसे बॉयल करके भी निकाल सकते हैं, लेकिन वो अचार थोड़ा जल्दी ख़राब हो जाता है, उसे जल्दी खाना पड़ता है। इस तरह से आप बनाएंगे तो ज़्यादा समय तक चल जाएगा अचार और जल्दी से ख़राब भी नहीं होगा। इस गुठली को हम फेंक देंगे और ये देखिए सारे हमने इसी तरह से काट लिए हैं। अब हम इसे गैस पर चढ़ाएंगे। गैस पर हमने पैन को रखा है और लगभग एक कटोरी भर कर हमने सरसों का तेल इसमें डाल डाला है। सरसों के तेल में ही बनाने चाहिए अचार, उससे उनका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। जब तक तेल गर्म हो रहा है हम ये एक चम्मच भर कर सौंफ को कूट लेंगे। इस तरीके से आप ग्राइंडर में भी हल्का दरदरा पीस सकते हैं। अब ये गर्म हो चुका है ऑयल, अब हम इसे थोड़ा ठंडा करेंगे। ये देखिए इसमें से भाप निकल रही है। अब ये ठंडा हो चुका है, इसमें अब हम चुटकी भर हींग डालेंगे और ये कुटा हुआ दरदरा सौंफ का चूरा डालेंगे। एक चम्मच राई डालेंगे, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच भरकर लाल मिर्च पाउडर डालकर इन सभी मसालों को मिक्स करेंगे। गैस की फ्लेम हमने बंद कर दी थी, ये देखिए फ्रेंड्स। और अब हम इनको सेक लेंगे और सेक कर हम गैस की फ्लेम ऑन कर लेंगे।
अब हम ये सारे कटे हुए आंवले इसमें डाल देंगे और इनको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। ये बहुत ही झटपट और क्विक बनने वाला अचार है। ये सात से आठ हमने हरी मिर्च ली है, उनको पतला पतला चार चार टुकड़ों में काट लिया है। इन्हें डालेंगे और ये नमक लिया है। आंवले बहुत खट्टे होते हैं, इसलिए फ्रेंड्स मैंने आधी कटोरी नमक लिया है। आप कम ज़्यादा नमक को कर सकते हैं अपने स्वाद अनुसार। अब इन सभी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। ये देखिए ये देखिए, तेल छोड़ दिया है सारा उसने, अचार ने। ये देखिए, अच्छी तरह से मिक्स करके इसको इस तरह से पकाएँगे और ये देखिए चेक करेंगे। दो चार मिनट में ही ये अचार पूरा गल जाएगा। ये अब गल चुका है अचार, मैं आपको काट कर दिखाती हूँ। ये देखिए तो तैयार है आपका ये इंस्टेंट अचार आंवले और मिर्ची का। बहुत ही स्वादिष्ट बना है ये अचार। गैस की फ्लेम को अब हम बंद कर देंगे और जब ये ठंडा हो जाएगा तब हम इसे ग्लास जार में रखेंगे। ये ग्लास जार मैंने धोकर सुखा लिया है और जब ये अचार ठंडा हो जाएगा तब हम इसे भर देंगे। ये देखिए मैंने इसको ठंडा होने पर भर दिया है। लग रहा है ना बिल्कुल बाज़ार जैसा अचार। ये देखिए, कोई कह नहीं सकता इस अचार को देख के कि आपने इसे क्विक झटपट सिर्फ दो चार मिनट में ही आपने इसे घर पे तैयार कर लिया है। ये देखिए फ्रेंड्स, आप इसी तरह से अपने घर पर बनाएं और सभी खाएं। ये बहुत ही Tasty अचार लगेगा। चलिए फ्रेंड्स, फिर से मिलते हैं नई वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।